हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं डीएलएफ लिमिटेड की। क्विकली analysis देख लेते हैं, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो यहाँ रिसेंटली इसके analysis करे थे और आप देखेंगे यहाँ पे मल्टीपल ट्रेंड लाइन्स हैं। ट्रेंड लाइन में आप देखेंगे कि स्टॉक में ये जो ट्रेंड लाइन बन रही है अलग अलग, ये कुछ इस लेवल से उठ रही हैं यहाँ यहाँ से, और सारे ही काम कर रही हैं। यहाँ पे जो ये ट्रेंड लाइन हर्डल फेस कर रही है, आज जो हर्डल फेस हुआ ट्रेंड लाइन का ही हर्डल हुआ। ये ट्वेंट ये आप देखेंगे जुलाई ट्वेंटी थ्री से जो ट्रेंड लाइन बनी यहाँ से इसी का हर्डल फेस हुआ। कुछ न्यूज़ भी है, शायद न्यूज़ ड्रिवन भी रहा है स्टॉक। आप देखेंगे market chatters, DLF sell properties worth 14 billion in Haryana India. तो यहाँ पे इनकी ये 14 बिलियन की जो प्रॉपर्टी की उसका भी इफेक्ट एक अच्छी खासी बाइंग यहाँ देखने को मिली है अपन को आज स्टॉक में। और एग्जैक्ट आप देखेंगे ट्रेंड लाइन का हर्डल फेस करते हुए नजर आई है। साथ ही साथ आप देखेंगे जो सेलिंग अपन को देखने को मिली आज वो 718 थी, 718 पे सेलर्स एक्टिव थे। तो इस देखेंगे ट्रेंड लाइन के ऊपर नहीं जा पा रहा है स्टॉक सही से, क्लोजिंग भले ही हो गई है बट अभी भी उतना बुलिश नहीं है। बायर्स अपन को एक्टिव देखने को मिले हैं 695 पे, तो यहाँ पे बाइंग जो देखने को मिली 700 से 5 पॉइंट पहले अपन को बायर्स एक्टिवनेस देखी और इसी वजह से आज स्टॉक निकला है। तो आप देखेंगे साइकोलॉजिकल लेवल के अगर 5-5 पॉइंट पहले सेलर्स हैं तो स्टॉक को गिराने की कोशिश करते हैं, और अगर वहीं पे बायर्स हैं तो स्टॉक भागता है वहीं से। तो आज भागा क्योंकि वहाँ पे बायर्स थे अपने। अब आप देखेंगे बाय ट्यूसडे जब मार्केट खुलेगा और सारी चीज़ें सही रहती हैं तो स्टॉक फिर से एंट्री करेगा इस चैनल में अंदर, कोशिश करेगा आने की, क्योंकि चैनल में एक बार एंट्री हो जाएगी तो ये जो चैनल की ट्रेंड लाइन दिख रही है ये सपोर्ट का काम करेगी। तो 716 स्टॉक के लिए फिर सपोर्ट हो जाएगा जो कि अभी रेजिस्टेंस है। तो यहाँ से जो अपना पहला टारगेट है ऊपर की दिशा में 725 का है, साइकोलॉजिकल लेवल है। 725 सस्टेन करने का नेक्स्ट टारगेट अपना छोटा सा रहेगा, वो रहेगा 736 और इसी दिशा में फिर रहेगा अपना 750। ये कुछ ऐसे चलने वाला है स्टॉक आने वाले दिनों में। तो ऊपर के लेवल्स ऐसे मिलेंगे और इसी आप देखेंगे इसी के अंदर अंदर अगर फाइनल टारगेट की बात कर लें तो 760 का टारगेट रहेगा अपना चैनल के अंदर अंदर। तो यहाँ से यहाँ तक की रैली होगी और जिसमें अपना देखना कि अपन को जो रिटर्न्स निकल के आएंगे वो 6 से 7% के रिटर्न्स यहाँ से यहाँ तक बनेंगे अपने। ये तो हो गया ऊपर की दिशा। अगर by any means stock fall करता है, क्योंकि आप देखेंगे निफ्टी का फॉल आया 2 दिन पहले, रिकवरीज तो सारी स्टॉक्स में हो गई, 2 दिन से ग्रीन था स्टॉक्स। अब अगर फिर से कोई अनस्टेबिलिटी बनती है, क्योंकि निफ्टी में अभी आप देखेंगे करेक्शन खत्म नहीं हुआ है, करेक्शन तो आना बाकी है, कल तो सिर्फ छोटा सा झटका था निफ्टी का एक। तो यहाँ पे आप देखेंगे पहला सपोर्ट बनता है अपना 708 पे, फर्दर फॉलिंग पे जो नेक्स्ट सपोर्ट अपना क्रिएट होगा वो होगा 700 पे यहाँ पे, और नेक्स्ट इसके बाद जहाँ से आज बुलिश हुआ है 694, 695 यहाँ से, तो नीचे के अपने सारे हो गए होंगे सपोर्ट और ऊपर हो गई हैं अपनी रेजिस्टेंस या फिर आप टारगेट्स कह सकते हैं। तो ऐसे चलने वाला है आपका डीएलएफ इंडिया आने वाले दिनों में बाय ट्यूसडे। ऊपर की दिशा में अगर चलता है तो ये टारगेट्स अचीव होंगे, नीचे की दिशा में अगर चलता है तो ये कुछ लेवल्स हैं जो स्टॉक में सपोर्ट लेते हुए देखने को मिल सकता है। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज़ ज़रूर करिए, मैं हर बार बोल रहा हूँ, निफ्टी अनस्टेबल चल रहा है, फिर से कोई बड़ा फॉल आता है तो आपके रिटर्न्स बिगड़ जाते हैं। उसमें ऐसा रहता है अगर आपने 105 पे कहीं खरीदा फॉर एन एग्जाम्पल और सडन ब्रेकडाउन आता है तो वो स्टॉक आपका 95 तक आएगा। अब 95 पे अब आप सोच रहे हो कि यार शायद मैं बेच देता इसको। अब क्या हुआ, 100 जो है वो साइकोलॉजिकल लेवल है, तो 100 फिर निकलने में दिक्कत होगी। अगर वो 4-5 दिन भी आपका पैसा फंसा रहा ना, तो फिर आपका ये सोचो कि कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट फंस गया है, उस इन्वेस्टमेंट से आप कहीं और किसी स्टॉक में कमा सकते थे। तो ऐसे थोड़ा सोचा करिए रिस्क मैनेजमेंट कितना रहेगा। अगर 95 से फर्दर फॉलिंग आती है तो आपका स्टॉक फिर वो 85 आ जाएगा बाय नेक्स्ट डे। तो वहाँ पे आपको समझदारी रखनी होगी कि कितने स्टॉक में मैं कितना होल्ड करके रखूँ। अगर लॉन्ग टर्म की होल्डिंग है तब कोई बात नहीं रहती, but majority of the stock में आप देखेंगे जितने भी ट्रेडर्स हैं सब ट्रेड करते हैं और डेली बेसिस पर ट्रेड करते हैं। कोई भी जो इतनी भी उनकी होल्डिंग्स हैं वो बहुत रेयर रहेंगी और कम ही लोग रख रहे हैं होल्डिंग्स। होल्डिंग्स की बात करें क्योंकि आप देखेंगे सिर्फ उन्हीं लोगों के पास है जिनके पास भतेरा पैसा है। आप देखेंगे अदरवाइज़ जितने भी नए लोग आ रहे हैं, नए लोगों के मेरे पास कमेंट बहुत आते हैं और सभी यही परेशान है कि सर होल्डिंग्स कितनी रखें, कैसे रखें, नहीं रखें, क्योंकि किसी के अंदर इतना सब्र नहीं है कि मैं 2 साल 4 साल रख सकूं, नहीं रख पाते हैं, इसीलिए मैं बोलता हूँ। तो वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.